हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से, साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक, काउंसलर, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट और सेक्सोलॉजिस्ट। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि जिन लोगों को anxiety का प्रॉब्लम होता है या जिनको घबराहट की प्रॉब्लम होती है, तो उसके साथ में जो कई लोगों को सांस की दिक्कत होती है, सांस की जो प्रॉब्लम है जिसके अंदर उनके साथ ये रहता है कि जैसे उनको ऐसे लगने लग जाता है कि उनका दम है वो घुट रहा है, एनवायरनमेंट के अंदर ऑक्सीजन खत्म हो गई है और सांस उनको खींच खींच के लेना पड़ता है। ऐसा लगता है जैसे अगर उन्होंने सोचा नहीं सांस लेने के बारे में तो उनको सांस आएगा नहीं। तो लोगों का अक्सर ये प्रश्न रहता है कि सर मान लो कि anxiety जो हो रही है, घबराहट जो हो रही है, ये तो हमारे मन में हो रही है, anxiety जो प्रॉब्लम है वो तो हमारे मन के अंदर हो रही है, वो हमारे इमोशंस के अंदर प्रॉब्लम हो रही है, हमें अनईजी फील हो रहा है, लेकिन इसका सांस से क्या कनेक्शन? ये तो हमारे दिमाग की शिकायत है और सांस है वो हमारे फेफड़ों से रिलेटेड है। कहीं हमारे फेफड़ों में तो कोई दिक्कत नहीं है, कहीं anxiety के साथ साथ हमारे फेफड़ों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है जिसकी वजह से हमारा दम घुटने लग जाता है, जिसकी वजह से हमारे सांस में दिक्कत होने लग जाती है। हमारे हालांकि जांचें हमारी सारी नॉर्मल है, लेकिन फिर भी ये प्रॉब्लम हो रही है, तो इस चीज़ से कैसे पीछा छुड़ाया जाए और ये क्यों हो रहा है? तो दोस्तों, इसको समझने के लिए सबसे पहले तो मैं आप सभी को नॉर्मल रेस्पिरेशन किस तरह से होता है और वो किस तरह से कंट्रोल होता है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, सांस के लिए हमारे गले के अंदर जैसे दो नली है, पीछे वाली जो नली है वो तो खाने की नली होती है और आगे वाली जो नली है वो हमारे सांस की नली होती है। और ये जो सांस की नली है इसमें सांस हमारे नाक से जाता है सामान्यतः, और कभी-कभी हम मुंह से भी सांस लेते हैं। जो ऑक्सीजन है वो हमारे बॉडी के अंदर एंटर होती है। तो आगे वाली जो नली है उसके ऊपर एक ढक्कन लगा होता है जिसको एपिग्लोटिस बोलते हैं। सामान्यतः ये ढक्कन खुला होता है, लेकिन जब भी हम खाना खाते हैं ये ढक्कन बंद हो जाता है और खाना हमारे पीछे वाली जो खाने की नली है जिसको इसोफेगस बोलते हैं, उस इसोफेगस के अंदर खाना चला जाता है और वहां से वो खाना हमारे पेट में चला जाता है जहां से उसका डाइजेशन होता है। तो हमारे जो आगे वाली नली है उसको ट्रेकिया बोलते हैं। उस नली के अंदर ऑक्सीजन एंटर होती है। ऑक्सीजन यहाँ से हमारे जो दो फेफड़े हैं, लेफ्ट और राइट के अंदर जो दो फेफड़े हैं, इन दोनों फेफड़ों के अंदर ऑक्सीजन जाती है। ये ऑक्सीजन जो है ये यहाँ इन फेफड़ों से फिर ये हमारे ब्लड के अंदर एंटर होती है और ब्लड से ये हमारे शरीर के अलग-अलग हिस्सों में जाती है। हमारे दिमाग की तरफ जाती है, हमारे हाथों की तरफ जाती है, जितने भी ऑर्गन्स है, लीवर, किडनी, उन सब की तरफ ऑक्सीजन जाती है और वहाँ से वापस सी ओ टू आती है और जो अवशिष्ट गैसेज है वो वापस आती है और वो आकर हमारे फेफड़ों में आती है ब्लड से वापस, और फेफड़ों से धीरे धीरे ये वापस ट्रैकिया में, ट्रैकिया से बाहर होते हुए ये नाक से बाहर निकल जाती है। तो ये हमारे पूरे रेस्पिरेशन का एक प्रोसेस होता है। और इसके अंदर जो हमारे फेफड़े होते हैं वो फेफड़े फूलते हैं। जब भी हम इनहेल करते हैं, जब भी हम सांस अंदर लेते हैं, फेफड़े फूलते हैं। जैसे गुब्बारा फूलता है वैसे ही हमारे फेफड़े फूलते हैं। और फेफड़ों को फुलाने के लिए एक तो ऑक्सीजन उनके अंदर एंटर हो रही है, हवा उनके अंदर जा रही है, वायु उनके अंदर जा रही है, और साथ ही साथ हमारी कुछ मसल्स होती है जो उनको फूलने में हेल्प करती है। और जब भी सांस बाहर निकलती है, जब भी ऑक्सीजन हमारे फेफड़ों से बाहर निकलती है या फिर जो सी ओ टू हमारे फेफड़ों से बाहर निकलती है, सांस जब बाहर आती है तो उस समय जो गुब्बारा है, जैसे गुब्बारे को पिचकाते हैं अपन, वैसे ही हमारी जो चेस्ट मसल्स है, हमारी एब्डोमेन की मसल्स है, वो फेफड़ों के ऊपर दबाव लगाती है, नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करती है, और वो प्रेशर की वजह से वो जो फेफड़ा है वो पिचक जाता है और उसमें से जो वायु है वो बाहर आ जाती है, जो भी सी ओ टू वगैरह है वो सारी की सारी बाहर आ जाती है। तो हमारी जो चेस्ट मसल्स है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, एब्डोमिनल मसल्स है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फेफड़ों को फुलाने में और उनको पिचकाने में। और जब हम फुलाते हैं तो उसको इनहेलेशन बोलते हैं, मतलब ऑक्सीजन जो है अंदर आ रही है, और जब एक्सहेल करते हैं तो हमारे जो फेफड़ों के अंदर जो वायु है वो बाहर निकल जाती है। तो ये हमारे बॉडी के अंदर जो रेस्पिरेशन का है वो एक नॉर्मल प्रोसेस होता है। और एक मिनट के अंदर जो जनरली जो रेस्पिरेशन जो 16 से 18 के बीच का जो आपका रेस्पिरेशन साइकिल है वो आपका कंटिन्यू साइकिल चल रहा होता है। हमारा जो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम है, इस रेस्पिरेटरी सिस्टम को हमारी बॉडी के अंदर एक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है। हमारे बॉडी के अंदर दो नर्वस सिस्टम होते हैं, एक तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है और एक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है। जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है वो मोस्टली हमारी बॉडी की उन क्रियाओं को कंट्रोल करता है जो अनैच्छिक होती है। अब ये अनैच्छिक क्या होता है? अनैच्छिक का मतलब जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चलती, जिनके ऊपर हमारी इच्छा का कोई खास रोल नहीं होता। जैसे हाथ हिलाना, ये मेरी इच्छा पर निर्भर कर रहा है, ये मैं खुद कंट्रोल कर सकता हूँ, इसको वॉलेंट्री रिएक्शंस बोलते हैं, ऐच्छिक क्रिया बोलते हैं। और दूसरा जो होता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, जो जिनको अनैच्छिक क्रियाओं को कंट्रोल करता है। अनैच्छिक का मतलब जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चल रही। तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है वो उन सब क्रियाओं को कंट्रोल करता है जो अनैच्छिक होती है, जिसके ऊपर हमारी इच्छा का कोई बस नहीं चलता। वैसे ही हमारी जो रेस्पिरेशन है वो रेस्पिरेशन एक इनवॉलंटरी रिएक्शन है और वो हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से कंट्रोल होती है। मतलब उसकी जो रेस्पिरेटरी रेट है वो सारी की सारी हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से कंट्रोल होती है। और जो हमारा ए एन एस है, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है, ये हमारे लिम्बिक सिस्टम से कंट्रोल होता है। लिम्बिक सिस्टम को दोस्तों हमारा इमोशनल ब्रेन भी बोलते हैं। हमारे अंदर जितने भी तरह के इमोशंस हैं, चाहे वो डर का इमोशन है, चाहे वो हमारे अंदर खुशी का इमोशन है, चाहे सुख का इमोशन है, चाहे दुख का इमोशन है, चाहे वो किसी से जेलेसी का इमोशन है, जो भी इमोशंस आते हैं, गुस्से का इमोशन है, वो सारे के सारे इमोशंस हमारे लिम्बिक सिस्टम में पैदा होते हैं। और लिम्बिक सिस्टम को स्टिमुलेट कौन करते हैं? हमारा थॉट प्रोसेस है वो हमारे लिम्बिक सिस्टम को अफेक्ट करता है, उसको स्टिमुलेट करता है। जब हमारे दिमाग में थॉट नेगेटिव आ रहे होते हैं तो limbic system negative emotions create करता है और उसी नेगेटिव इमोशंस के अंदर जो anxiety है वो एक प्रकार का नेगेटिव इमोशन है। तो जब भी हम anxiety की स्टेट में होते हैं, जब भी हमारे दिमाग में रॉन्ग थॉट्स चल रहे होते हैं, नेगेटिव थॉट्स ऑटोमेटिक चल रहे होते हैं, तो उस स्थिति में हमारा लिम्बिक सिस्टम है वो एबनॉर्मल एक्टिवेट होता है और लिम्बिक सिस्टम से हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है वो एबनॉर्मल एक्टिवेट होता है, जिसकी वजह से हमारा जो रेस्पिरेटरी रेट है वो तेज हो जाता है।
जब भी सांस तेज हो जाता है, रेस्पिरेशन बढ़ जाता है, तो हमारा जो रेस्पिरेशन है वो फास्ट एंड शैलो हो जाता है। और जब रेस्पिरेशन फास्ट एंड शैलो हो जाता है, हमारी चेस्ट मसल्स फटीग हो जाती है। थोड़े टाइम बाद में हमारे लिए सांस लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। मतलब अब हमारा जो रेस्पिरेशन है उसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा खींच खींच के सांस लेना पड़ता है। हमारे एब्डोमिनल मसल्स वर्क करना स्टार्ट करती है, लंबा और गहरा सांस लेना पड़ता है। ऐसे कई बार तो सांस पूरा नहीं आता, बार बार उबासी सी आने लग जाती है, ऐसा लगता है बार बार मुंह खोल के सांस लेना पड़ेगा। तो दोस्तों जब भी anxiety की स्टेट आती है, anxiety के अंदर जब भी हमें घबराहट होती है, जब भी हमें बेचैनी होती है, और anxiety क्यों होती है, आसपास हमने कुछ भी थोड़ा सा भी नेगेटिव सुन लिया, कुछ भी हमने नकारात्मक सुन लिया, इस नकारात्मकता की वजह से हमारे अंदर नेगेटिव इमोशंस आने लग जाते हैं, हमें बहुत ज़्यादा घबराहट होने लग जाती है। और उस एनवायरनमेंट के अंदर हमारा जैसे ही लिम्बिक सिस्टम, फिर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम और उसके बाद हमारा रेस्पिरेशन अफेक्ट होता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है जैसे उस एनवायरनमेंट के अंदर उनको आ, जो उनके सांस के अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, ऑक्सीजन खत्म हो रही है, वो सांस नहीं ले पा रहे। इस तरह से खींच खींच के सांस उनको लेना पड़ता है जब भी आसपास थोड़ी सी भी नेगेटिविटी होती है, थोड़ी सी भी नकारात्मकता होती है। और बहुत बार लोग इस सांस लेने वाली जो प्रॉब्लम है, जो ये सांस की दिक्कत है, इस सांस की दिक्कत को गलत वे में आइडेंटिफाई कर लेते हैं। वो यूं समझ लेते हैं कि ये सांस की दिक्कत या तो फेफड़ों की हो रही है या फिर हार्ट से रिलेटेड है, कहीं उनको हार्ट अटैक तो नहीं आ गया। जब ये थॉट आता है ये फिर उनकी anxiety को बढ़ा देता है, और जैसे ही anxiety बढ़ती है वापस उससे रेस्पिरेशन और ज़्यादा अफेक्ट होता है और बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स भी इसमें इन्वॉल्व होते जाते हैं। धीरे धीरे एक चक्र बन जाता है। जैसे ही ये चक्र बनता है व्यक्ति फिर पैनिक डिसऑर्डर का शिकार हो जाता है, उसके अंदर पैनिक के सिम्टम्स आने लग जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो सांस से जुड़े हुए जितने भी इन्वेस्टिगेशंस हैं, चाहे वो एक्सरे ले लो, चाहे वो पीएफटी करवा लो, कुछ भी करवा लो, वो सारे इन्वेस्टिगेशंस जो है वो ऑलमोस्ट नॉर्मल आते हैं। उनके अंदर किसी भी प्रकार की एबनॉर्मलिटी नहीं आती। वो एबनॉर्मलिटी आएगी भी नहीं, क्यों? क्योंकि सांस की दिक्कत नहीं है, वो हमारे फेफड़ों की दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम रेस्पिरेशन में हो रही है लेकिन वो हमारी फेफड़ों की प्रॉब्लम नहीं है, वो हमारी ट्रैकिया की प्रॉब्लम नहीं है। हमारी बॉडी के अंदर जो ऑक्सीजन आने जाने का जो प्रोसेस है वो तो एकदम नॉर्मल है। ऑक्सीजन जो जा रही है, हवा जो जा रही है, वायु जो जा रही है, वो सारी एकदम नॉर्मल वे में आ रही है और जा रही है। लेकिन ये जो प्रॉब्लम हमें जो फील हो रही है, ये फील किसकी वजह से हो रही है? ये हमारी anxiety की वजह से हो रही है। यहाँ पर इसका जो पैथोलॉजिकल कॉज है वो हमारे फेफड़े नहीं है, वो हमारा हार्ट नहीं है, ये anxiety है जिसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम हो रही है। उसमें हमारे सांस से रिलेटेड या हार्ट से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर यह समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर आपके सारे इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल है फिर भी आपको सांस के अंदर अगर दिक्कत हो रही है तो ये सांस की जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपको anxiety की वजह से, आपके दिमाग के अंदर जो ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स आते हैं उनकी वजह से। और ये ऑटोमेटिक थॉट्स क्यों आते हैं? क्योंकि आपका नेगेटिव माइंडसेट बन रखा होता है, नकारात्मक आपका एनालिटिक प्रोसेस हो रखा होता है, आपका परसेप्शन नेगेटिव होता है, आपका दृष्टिकोण, आपका नजरिया, जो ये हम बोलते हैं, ये सारी चीज़ें जब नेगेटिव होती है तो उसकी वजह से हमारे दिमाग में ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स आते हैं। तो दोस्तों इन ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स को कैसे करेक्ट करें, उसके लिए हमें सीबीटी की जरूरत पड़ती है, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी की ज़रूरत पड़ती है। और दोस्तों, हम लोग कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के रेगुलर वेबिनार्स भी आयोजित कर रहे हैं, आप चाहे तो उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी पूछना हो, कोई भी प्रश्न आपको मुझसे पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं या फिर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दोस्तों, अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।